हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारी gyan4u YouTube channel पर। दोस्तों आज जो मैं जॉब का अपडेट लेकर आया हूँ ये एक गवर्नमेंट जॉब है दोस्तों। एक बार फिर से झारखंड सरकार की तरफ से गवर्नमेंट जॉब निकल के आई है और ये क्या डिटेल निकाल के आई है इसके डिटेल में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। और पहले बता देना चाहता हूँ कि ये जो रिक्वायरमेंट निकल के आई है ये पलामू डिस्ट्रिक्ट की तरफ से निकल के है। तो पलामू डिस्ट्रिक्ट में अगर आप लोग गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों। मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करूंगा, दिखाऊंगा कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या-क्या इसका डिटेल है। स्किप ना करें, अंत तक बने रहें दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर हम लोग का वीडियो को सबसे पहले पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल घंटी को भी दबा लें दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोगों को जरूरी ये होगी पलामू डिस्ट्रिक्ट के बारे में जानने के लिए कि पलामू डिस्ट्रिक्ट का जो Official website है वो है क्या, क्योंकि इससे पहले भी मैं वीडियो में बता चुका हूँ कि उसका एडवर्टाइजमेंट जो पीडीएफ रहता है वो तो आप किसी भी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर नेट में सर्च करेंगे तो। लेकिन अगर आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई करने का रहेगा या कुछ और डिटेल जानना रहेगा कि पलामू डिस्ट्रिक्ट के बारे में, तो आप लोगों को उसका Official website पे ही जाना होगा। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं पलामू डिस्ट्रिक्ट का Official website पे। तो पलामू लिख के जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ आप लोग वैसा करते जाइए, आप लोगों का सब कुछ सॉल्व हो जाएगा। तो पलामू लिख के इंटर कर दीजिए। उसके बाद पहला वाला लिंक आएगा, देखिए ये, ये दिया गया, देखिए palamu dot N I C dot in, ये इसका Official website है। यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे जैसे ही हम लोग क्लिक कर देंगे तो उसका होम पेज पे आ जाते हैं। होम पेज पे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, देख सकते हैं। हेडिंग में ही बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, किसके बारे में आप लोगों का इंक्वायरी करना चाहते हैं यहाँ पे देख सकते हैं। तो फिलहाल हम लोगों को जो रिक्वायरमेंट निकाल के आई है इसके बारे में जानना है। तो यहाँ पे मैं चल जाता हूँ नोटिस पे। नोटिस पे क्लिक करेंगे तो सेकंड लास्ट ऑप्शन एक आता है रिक्वायरमेंट, इस पे क्लिक करना पड़ेगा। रिक्वायरमेंट क्लिक कर देते ही हम लोग का पूरा डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। रिक्वायरमेंट के रिगार्डिंग जितने भी मैसेज आएंगे या जितने भी यहाँ रिक्वायरमेंट रिजल्ट या नोटिस कुछ भी आएगा सब यहीं पे शो हो जाएगा रिक्वायरमेंट के रिगार्डिंग ही। तो पहला वाला जो दिया गया है ये, ये अभी लेटेस्ट निकल के आई है, जिसका डेट दिया गया है देखिए चौदह दो दो हज़ार उन्नीस, लास्ट इन डेट दिया गया है चौबीस दो दो हज़ार उन्नीस। और इसका पीडीएफ यहीं से हम लोग को मिल जाएगा। डाउनलोड फाइल जो दिया गया है तीन सौ छः के बी का, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम लोगों को एक पीडीएफ सामने पे ओपन होके आ जाता है, जहाँ पे पूरा डिटेल मेंशन रहेगा। मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक कर देते ही एक इसका पीडीएफ सामने में ओपन होके आ गया। देखिए इसमें क्या-क्या डिटेल है इसके बारे में थोड़ा जल्दी से देख लेते हैं। कार्यालय जिला स्वास्थ्य समिति पलामू, पलामू की तरफ से जो दिया गया, विज्ञापन संख्या दिया गया है, डेट दिया गया है, अंतिम आवेदन जमा करने के करने हेतु अंतिम तिथि जो दी गई है चौबीस दो दो हज़ार उन्नीस दी गई है। और यहाँ पे और कुछ मैसेज दिया गया, थोड़ा देख लेते हैं इसको भी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अं-, अंतर्गत पलामू जिला में निम्नलिखित पदों के लिए एक वर्ष की अवधि के लिए संविदा के आधार पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। तो ये एक साल के लिए दिया गया है, आप लोग इसको देख लीजिएगा, सोच लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद उसको अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। यहाँ पे जो टेबल बन के आया है, देखिए इस टेबल में पूरा डिटेल मेंशन किया गया है। यहाँ पे पहला जो दिया गया है सीरियल नंबर दिया गया है, फिर पद का नाम अनुसूचित जाति के लिए अनुसूचित जनजाति और अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग, उसके बाद अनारक्षित के लिए दिया गया है। लास्ट में टोटल कितने वैकेंसी हैं। तो पहला जो पोस्ट दिया गया है देखिए एस एन सी यू, इसके लिए ये एक दिया गया है अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति में यहाँ पे नहीं है और अत्यंत पिछड़ा वर्ग में भी नहीं है, पिछड़ा वर्ग में भी नहीं है और अनारक्षित के लिए एक दिया गया। टोटल पोस्ट ईस्ट के लिए दो वैकेंसी है। इसी तरह दूसरा वाला जो दिया गया है एन बी एस यू, इसके लिए भी आप लोगों का यहाँ पे कैटेगरी वाइज दे दिया गया है। देखिए यहाँ पे और यहाँ पे दिया गया है, जो अनुसूचित जाति के लिए एक दिया गया और अनुसूचित सॉरी आरक्षण के लिए एक दिया गया, दो पोस्ट निकल के आया है इसमें भी। तीसरा वाला क्या दिया गया, तीसरा वाला के लिए देखिए यहाँ एन यू एच एम, इसके लिए एक दिया गया है अनुसूचित जाति का और एक दिया गया है अनारक्षित के लिए, इसमें भी दो पोस्ट निकल के आई है। और फोर्थ नंबर में जो दिया गया डी आई ई सी, इसके लिए एक दिया गया है अनुसूचित जाति और बस एक ही इसमें वैकेंसी है। पांचवा नंबर में जो दिया गया है फार्मासिस्ट के लिए जो दिया गया है आर बी एस के, इसमें चार पोस्ट है, चार पोस्ट सॉरी चार जो दिया गया है अनुसूचित जाति के लिए दिया गया है और अनुसूचित जनजाति के लिए एक है, एक दिया गया है अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए और पिछड़ा वर्ग के लिए एक और आठ दिया गया है जनरल यानी कि अनारक्षित के लिए। तो टोटल इसमें पंद्रह पोस्ट निकल के आई है। तो ये सब इसका डिटेल है दोस्तों, आप लोग अगर इसमें अप्लाई करना चाहते हैं देख लीजिए आप लोग किस कैटेगरी में आते हैं और किस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं। और उसके नीचे आर एक टेबल बना हुआ है जिसमें से सैलरी रेंज मेंशन की गई है। सैलरी रेंज यहाँ पे जैसे पदवार मान प्रतिमा मानदेय योग्यता और क्वालिफिकेशन डिटेल दिया गया है। इसमें पहला वाला पोस्ट के लिए जो दिया गया था एस एन सी यू, इसके लिए एम बी बी एस की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, जिसकी सैलरी रेंज दी, दी गई है तो इसे दिखाई दे रहा है सिक्सटी थ्री थाउजेंड।
और दूसरा वाला पोस्ट के लिए दिया गया है, इसके लिए भी एमबीबीएस दिया गया है, इसके लिए भी सैलरी रेंज 63 ही है। तीसरा वाला के लिए भी 63 दिया गया है, फोर्थ वाले के लिए भी 63 ही दिया गया है। फिफ्थ वाले के लिए यहाँ पे देखिए, फिफ्थ वाला जो दिया गया फार्मासिस्ट के लिए डिप्लोमा फार्मासिस्ट में मांगा गया है, इसमें सैलरी रेंज है ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास। नीचे फिर क्या दिया गया है, चिकित्सा पदाधिकारी के लिए अधिकतम उम्र सीमा होनी चाहिए 67 वर्ष निर्धारित, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये जो 67 वर्ष दिया गया है इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज आप लोगों का कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे दिनांक 21 दो दो हज़ार उन्नीस को पूर्वाह्न 11 बजे से चिकित्सा पदाधिकारी के नियुक्ति हेतु वॉक इन इंटरव्यू उपायुक्त पलामू के चेम्बर में आयोजित की गई है। मतलब ये जो डेट दी गई है यहाँ पे 21 दो दो हज़ार उन्नीस को इसका इंटरव्यू है। इसमें कोई एग्जाम का अभी तक मैसेज मिला नहीं है, नहीं दिखा है, आगे अगर दिखता है तो देख लेते हैं, लेकिन यहाँ पे जो दिया गया है इसका इंटरव्यू होगा 21 दो दो हज़ार उन्नीस को। और यहाँ पे आप लोगों को सारा डॉक्यूमेंट्स वगैरह का जितने भी जेरोक्स हैं सब कुछ साथ में लेके आने के लिए बोला गया है। वॉक इन इंटरव्यू हेतु किसी प्रकार की यात्रा भत्ता दे नहीं है, मतलब इसमें जो आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को कोई भी अपना खुद का खर्च करके जाना होगा। इसमें आप लोगों की एक दो दो हज़ार उन्नीस के आधार से कैलकुलेट होगी एज, और जिसमें से आप लोगों की न्यूनतम एज सभी कोटि के लिए, सभी जितने भी कोटि दिया गया है सबके लिए न्यूनतम 21 दिया गया है, और अधिकतम जो दिया गया है अधिकतम अलग अलग दिया गया है। देखिए सामान्य के लिए दिया गया है 45, और पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए दिया गया है 47, और अनुसूचित जाति जनजाति पुरुष महिला के लिए 50 दिया गया है, और महिला सामान्य वर्ग पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 48 दिया गया है। ये उसका एज लिमिट है। चयन की शर्तें देख लेते हैं क्या क्या है। चयन की शर्तें जो दी गई है देखिए, संविदा के आधार पर स्वीकृत मानदेय के विरुद्ध उन्हें कार्य करने हेतु अनुबंध किया जाएगा। यहाँ पे कुछ कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आप बाकी आप लोग एक बार पढ़ के देख लीजिएगा। संविदा एक वर्ष के लिए अनुमन्य होगी, मतलब एक वर्ष के लिए ही ये होगी। आवश्यकता अनुसार इसे एक साल एक एक साल में एनुअल परफॉर्मेंस के आधार से बढ़ाई जा सकती है। मतलब ये अकॉर्डिंग टू काम करने के बाद अगर परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो ये रिन्यूअल भी होगा बोल के दिया गया। एनुअल मतलब सालाना ये रिन्यूअल हो जाएगा। तो ये सब पॉइंट्स दिए गए हैं। फिर यहाँ पे जो एक पॉइंट्स दिया गया है देखिए, विज्ञप्ति अर्हता योग्यता के अनुरूप समिति द्वारा शॉर्टलिस्टेड विद्यार्थियों को आगे की चयन प्रक्रिया में सम्मिलित किया जाएगा। यहाँ पे जो इंटरव्यू हो जाएगा उसके बाद शॉर्टलिस्टेड उन लोग लिस्ट निकालेंगे, जो वेबसाइट में बता दिया हूँ उस वेबसाइट पे जाके आप लोगों को चेक करते रहना होगा। इंटरव्यू देने के बाद वहाँ पे लिस्ट जारी किया जाएगा तो आप लोगों को पता चलेगा, तो आप लोग देख लीजिएगा। अगर सिलेक्टेड होते हैं तो उसके बाद फिर उन लोग आगे किस तरह से क्या क्या चयन पे क्या किया जाएगा उसका लिस्ट फिर से वो लोग जारी करेंगे। इसको ज्वाइनिंग कैसे करना है, क्या करना है या फिर आगे क्या होगा उसके लिए करना होगा। चयन की प्रक्रिया, चयन की प्रक्रिया क्या है, देखिए समिति द्वारा निर्धारित की जाएगी। ये समिति उन लोगों की तरफ से ही किया जाएगा। आवेदन की प्रक्रिया क्या है, उपरोक्त योग्यता सह अर्हता रखने वाले उम्मीदवारों से निम्नलिखित विहित पत्र में आवश्यकता अंक पत्रों के प्रमाण पत्रों की अभिप्रमाणित प्रति आरक्षण के दावा हेतु सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत आवश्यक प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जन्मतिथि एवं संबंधित जो मैट्रिकुलेशन प्रमाण पत्र तथा आवेदन पत्र के साथ स्वाभिप्रमाणित दो पासपोर्ट साइज फोटो संलग्न करते हुए दिनांक चौबीस दो दो हज़ार उन्नीस के अपराह्न पाँच बजे के बाद प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। मतलब ये जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे बताया जा रहा है सारा डॉक्यूमेंट्स के साथ आप लोगों को वहाँ पे भेजना होगा। उसके बाद अगर चौबीस दो दो हज़ार उन्नीस तक भेज देना, वहाँ पहुँच जाना चाहिए। उसके बाद अगर आप लोग भेजेंगे तो वो स्वीकृत नहीं किया जाएगा, वो रिजेक्ट हो जाते हैं। उसके बाद आवेदन शुल्क क्या दिया गया है, देखिए आवेदन शुल्क इसमें सामान्य कोटि और पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग आवेदकों के लिए यहाँ पे जो दिया गया है चार सौ रुपया दिया गया है और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए दो सौ रुपया दिया गया है। ये आप लोगों का डीडी बनाना पड़ेगा, ये इसके आधार से डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी पलामू के नाम से। उसके बाद सभी तरह के पूर्ण आवेदन के बंद लिफाफे के निलंबित डाक और स्पीड पोस्ट से आसानिक शुल्क चिकित्सा सा मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी पलामू के कार्यालय में जमा कराया जा सकता है। उसके बाद आप लोगों का ये डीडी वगैरह सब कुछ डिटेल आप लोगों को एक लिफाफे में बंद करके वहाँ पे भर के इस एड्रेस जो पलामू का अभी मैंने बताया हेल्थ सोसाइटी का, यहाँ पे भेजना होगा आप लोगों को, ये जो एड्रेस दिया गया है। फिर नीचे चलते हैं, नीचे आप लोगों का यहाँ पे एक फॉर्म दिया गया है। इस फॉर्म को डाउनलोड करके यहाँ पे अपना सारा डिटेल मेंशन करना पड़ेगा, जो लिंक पे मैं दे दूंगा, ये डिस्क्रिप्शन में, ये लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहाँ से जाकर डाउनलोड सीधे कर सकते हैं। या तो फिर मेरा वीडियो को अच्छी तरह से देख रहे हैं तो जैसे जैसे मैंने फॉलो किया है वैसे करते जाइए, आप लोगों का ये pdf डाउनलोड हो जाएगा और आप लोग उसका अच्छी तरह से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, जिसमें यहाँ पे आप लोगों का फोटो लगेंगे। फोटो लगने के बाद यहाँ पे पद का नाम, किस पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे कैंडिडेट का नाम, पिता पति का नाम, जन्म तिथि, अस्थायी पता, पत्राचार का पता। अस्थायी पता में आप लोगों का जन्म वाला अस्थायी पता देना होगा। पत्राचार आप लोग अभी ये कहीं अगर बाहर रहते हैं तो उसका एड्रेस देना होगा, कहाँ पे आप लोग पत्राचार का पता वही होता है जो अभी आप रह रहे हैं। अगर वहाँ पे आप अटेंड करना चाहते हैं, कुछ भी लेटर आए तो उस, फिर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पे शिक्षा के रिगार्डिंग अपने क्वालिफिकेशन डिटेल देना होगा। उसके नीचे आप लोगों का एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट, यहाँ सर्टिफिकेट का जो डिटेल होगा यहाँ पे देना पड़ेगा। किस पद पे काम कर चुके हैं, कहाँ काम किए हैं, कब से कब तक काम किए हैं, सारा डिटेल दे के आप लोगों को भेजना होगा दोस्तों। तो इस वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोगों को ये अच्छी लगी होगी। इसमें से अगर कुछ भी मिसिंग आप लोगों को लगता है या तो फिर आप लोगों को लगता है कि नहीं थोड़ा और ये इम्प्रूव होना चाहिए, ये सब कुछ मिसिंग है, तो ज़रूर कमेंट करके मेरे को बताएं। मैं नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा कि और थोड़ा इम्प्रूव करने की, इस वीडियो को और थोड़ा अच्छी बनाने की। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जल्दी ही मिलते हैं एक अच्छे से गवर्नमेंट जॉब के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, thank you.